हेलो एवरीवन, आज है सिक्सटीन अक्टूबर और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Jio Financial Services के बारे में। तीन सौ पैंतीस रुपये के आसपास शेयर ट्रेड कर रहा है और देखा जाए तो आज थोड़ी सी गिरावट ज़रूर है। एक महीने में अगर हम देखें तो गिरावट है। स्पेसिफिकली अगर इसके हाई लेवल से देखोगे तीन सौ साठ रुपये के आसपास शेयर गया था, एक मेजर फॉल आया तीन सौ पैंतीस पे गया, एक दिन वापस तेज़ी दिखा दिया अगले ही दिन, लेकिन उसके बाद देखो तो लगातार ये गिर ही रहा है और वापस वहीं पर आ गया जहाँ से इसने एक दिन की तेज़ी दिखाई थी। और बहुत जल्दी इसके रिजल्ट्स भी आने वाले हैं, बात करेंगे वीडियो में इन सारी चीज़ों के बारे में। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो तीन सौ पैंतीस रुपये का शेयर है जियो फाइनेंशियल्स का, तकरीबन साढ़े तीन परसेंट का फॉल है। एक, एक साल में देखोगे तो तेज़ी ज़रूर है, पचास परसेंट की तेज़ी है। हालांकि तेज़ी नब्बे परसेंट की थी, दो सौ दो रुपये से तीन सौ पचानवे तक शेयर गया था ये, उससे मतलब नब्बे परसेंट से भी ज़्यादा की तेज़ी दिखाई दी इसने, पैसा डबल किया था ऑलमोस्ट। लेकिन बाद में उसके बाद देख रहे तो लगातार करेक्शन चल रहा है। इवन तीन सौ दस पे जाने के बाद दोबारा तेज़ी दिखाई थी, तीन सौ साठ पे गया, वापस से गिरावट अभी यहाँ पर देखने को मिल ज़रूर रही है। और देखा जाए देखो कंपनी ख़राब नहीं है, फ्यूचर डेफिनेटली मुझे लगता है कि काफ़ी बेहतर होने वाला है, इसका उसमें कोई शक नहीं है। बहुत सारे बिजनेस जो है वो इसी कैटेगरी के अंदर आने वाले, इसी कंपनी के अंदर में कंपनी जो है मतलब जो, जो मतलब रिलायंस है वो ओपन करने वाली है। चाहे हम म्यूचुअल फंड की बात करें, चाहे हम क्रेडिट कार्ड बिजनेस की बात करें, चाहे हम अगर हम बात करें लोन वगैरह की बात करो, होम लोन वगैरह भी इसी के अंडर में आने वाला है। चाहे हम अलग अलग इनके बिजनेस देखो, ठीक है, म्यूचुअल फंड, इवन इंश्योरेंस वगैरह बिजनेस सब इसी के अंडर में आने वाले हैं। और वो सारे बिजनेस फ्यूचर में पोटेंशियल रखते हैं और बड़ा बनने का। तो एक एक कंपनी के पास अगर आप देखोगे तो एक बड़ा एडवांटेज है, वो ये है कि डेटा डेटा इनका इनके पास तगड़ा है। और दूसरी बात, इनकी जो ट्रस्ट है लोगों का वो बहुत ईजीली ये लोग गेन कर सकते हैं। लोग जब देखते हैं क्या जियो जियो से इंश्योरेंस खरीद रहे हैं म्यूचुअल फंड के, तो एटलीस्ट है कि चल डूबेंगे नहीं, मतलब डूबेंगे नहीं, मतलब टू बिग टू फॉल, ऐसा लोगों में धारणा ज़रूर बन जाती है। और यहाँ पर आज के दिन अगर हम इसके वॉल्यूम्स देखें तो सत्तावन लाख से भी ज़्यादा के शेयर ट्रेड होते नजर आए हैं। और देखिए कंपनी अगर आप देखो तो तीन सौ पचानवे रुपये तक पर गया था शेयर, दो सौ दो रुपये का लो भी बनाया था, ऑलमोस्ट कर सकते हैं कि इसने पैसा डबल किया था बीच में। मार्केट कैप दो लाख करोड़ से भी ज़्यादा का है, जो कि काफ़ी लोग कहते हैं कि भाई साहब इसका मार्केट कैप उतना है जितने बड़े बड़ी बैंकों के मार्केट कैप होते हैं, उन बैंकों के जो इससे कई गुना ज़्यादा पैसा भी कमाते हैं। लेकिन अगेन मैं कह दूँ, अगर आप इसे मार्केट कैप देख रहे हो तो आप ये भी सोचो कि इसका कितना बड़ा इन्वेस्टमेंट है। रिलायंस इंडस्ट्रीज़ में साढ़े छः परसेंट का हिस्सा ये कंपनी ओन करती है, उसी का अगर आप निकालते हो वैल्यूएशन तो, तो तकरीबन सवा लाख से डेढ़ लाख के आसपास का वो वो वैल्यूएशन सिर्फ उसी का बन जाता है, उसी का बन जाता है यहाँ पर। तो देखा जाए तो मेरे हिसाब से उतना बुरा भी नहीं है। और दो दिनों बाद इसके रिजल्ट्स भी आने वाले हैं। अगर हम बात करें तो 18 अक्टूबर को, आज 16 अक्टूबर हुई है, दो दिनों बाद इसके रिजल्ट्स आने वाले हैं। अभी हाल फिलहाल में रिलायंस के भी रिजल्ट्स आए थे जो कि एवरेज थे, और नतीजे के बाद कोई तेज़ी रिलायंस इंडस्ट्रीज़ में देखने को नहीं मिली है, बल्कि थोड़ा बहुत फॉल ही देखने को मिला है। तो देखो इस बार के भी जो नंबर्स आए से मतलब जो आने वाले उससे उससे ज़्यादा कुछ एक्सपेक्टेशन मेरी है नहीं, लेकिन एक चीज़ ज़रूर होने वाली है, वो है डिविडेंड। हालांकि ये नहीं पे करेंगे, अगेन जियो जो है वो डिविडेंड पे आउट नहीं करेगा आपको, शायद हो सकता है कि दो तीन साल तक ना करे, क्योंकि जो कंपनी का मेन फोकस अभी है वो बिजनेस एक्सपांशन के ऊपर है। जितना भी पैसा इनके पास आने वाला है वो सारा पैसा ये लोग लगाने वाले हैं अलग अलग बिजनेसेस को बड़ा करना, मतलब जो बड़ा बनाने में कर, मतलब ये स्पेंड करेंगे। तो डिविडेंड के थ्रू पैसा निकालना कोई मतलब बनता नहीं, लेकिन जो रिलायंस ने डिविडेंड पे करा है यहाँ पर, रिलायंस ने जो डिविडेंड पे करा है उससे इनको फ़ायदा ज़रूर होगा। यहाँ पर अगर देखा जाए तो कंपनी को लेकर कई सारी चीज़ें उसमें according to money control user 92% लोग कह रहे खरीदारी करो, 8% लोग कह रहे बेचो और भाग जाओ। अगर आप इनकी वेबसाइट पर जाते हो तो कई सारे बिजनेस है। अभी हाल फिलहाल का जो बिजनेस है वो, वो इनका इंस्टेंट लोन का तो है ही, लेकिन ये एक स्टेप और जाने वाले हैं और वो ये होगा कि होम लोन देना स्टार्ट करेंगे, ये म्यूचुअल फंड्स के अगेंस्ट में भी लोन देना स्टार्ट करेंगे, प्रॉपर्टी के अगेंस्ट में भी लोन देना स्टार्ट करेंगे, और वो बड़े टिकट्स वाले लोन साइज होंगे। तो उससे कहीं ना कहीं अगर आप देखोगे तो इनका जो रेवेन्यू वाला जो कॉलम है, सेगमेंट है, वो और ज़्यादा बढ़ जाएगा। अभी इनके रेवेन्यू प्रॉफिट उतने खास अच्छे हैं नहीं, अभी इनके रिजल्ट देखोगे जब हम आगे बात करेंगे कुछ ठीक ठाक नहीं है, एवरेज में कहूँगा। लेकिन जितने बिजनेस इनके लाइंड अप है, चाहे होम लोन की बात करें, इंश्योरेंस, भाई साहब बड़ा बिजनेस बनने का दमखम यहाँ पर रखता है ये। चाहे हम टू व्हीलर्स की बात करें, इंश्योरेंस, हेल्थ इंश्योरेंस की बात करें, लाइफ इंश्योरेंस की बात करें, वो सब ये देख, मतलब सब कुछ आपको देखने को मिलने वाला है यहाँ पर। डिजिटल बैंकिंग, यूपीआई पेमेंट्स की बात करूँ, म्यूचुअल फंड के अगेंस्ट में इन्होंने अपनी ऐप भी लॉन्च करी हुई है। इनकी खुद की ऐप है, माई जियो ऐप, इनकी सॉरी जियो फाइनेंस की ऐप है इनकी, और बेटा वर्जन में लॉन्च हुई थी और अभी इनके अच्छे खासे डाउनलोड्स भी हो चुके हैं, जो कि अगेन अच्छी बात है इनके लिए। और जहाँ तक वैल्यूएशन की बात है तो देखो इंपॉर्टेंट तो वही है, तो ये महंगा ज़रूर है, 135 का पी है, लेकिन अगेन मैं कहूँगी इसको जो प्रीमियम वैल्यूएशन जो मिल रहा है वो इसलिए मिल रहा है कि जब कंपनी का बिजनेस ओपन अप होंगे तो इनके रेवेन्यू प्रॉफिट में एकदम से आपको तेज़ी देखने को मिल जाएगी, और उसी के चलते जब रेवेन्यू प्रॉफिट बढ़ेंगे तो ये भी एडजस्ट हो जाएगा। यहाँ पर इनके फाइनेंशियल्स देखोगे तो कुछ खास अच्छे नहीं है, इवन जो दो दिन बाद इनके रिजल्ट्स भी आने वाले उतनी खास एक्सपेक्टेशन मेरी इससे नहीं है। इनका रेवेन्यू वही चार मतलब पाँच सौ करोड़ के आसपास रहता है और प्रॉफिट वही तीन सौ करोड़ के आसपास रहता है। सितंबर में इनका प्रॉफिट बढ़ जाता है, तकरीबन छः सौ पैंसठ करोड़ हो जाता है, रेवेन्यू भी इनका बढ़ के आठ सौ पच्चीस करोड़ हो जाता है। वो क्यों होता है? क्योंकि इनको इस क्वार्टर में डिविडेंट मिलता है रिलायंस इंडस्ट्रीज़ की तरफ से, और वो पैसा इन और रिलायंस इंडस्ट्रीज़ में तकरीबन साढ़े छः परसेंट का स्टेक ये लोग ओन करते हैं। तो उसी के चलते अगर आप देख रहे हो यहाँ पर तो सितंबर क्वार्टर में जो वो साढ़े छः परसेंट का जो डिविडेंट आता है उससे इनका रेवेन्यू बढ़ जाता है, इनका प्रॉफिट बढ़, मतलब तकरीबन तीन सौ करोड़ के आसपास का डिविडेंट इनको मिलता है, तीन सौ सौ साढ़े तीन सौ करोड़ का। और इस बार डिविडेंड थोड़ा ज़्यादा मिलेगा इनको, क्योंकि 2023 में जब मतलब इतना 825 करोड़ का रेवेन्यू था, प्रॉफिट तकरीबन तीन सौ साढ़े तीन सौ करोड़ बढ़ गया था इनका, तब रिलायंस ने नौ रुपये पर शेयर का डिविडेंड पे करा था। इस साल 2024 में अगस्त महीने में रिलायंस ने तकरीबन दस रुपये पर शेयर का डिविडेंड पे करा है, तो ज़्यादा डिविडेंड पे आउट हुआ है। तो नंबर जो होंगे सितंबर के वो मुझे लगता है कि 825 करोड़ से ज़्यादा का ही रेवेन्यू होगा, प्रॉफिट भी इससे ज़्यादा का ही देखने को मिल सकता है आपको। लेकिन अगेन ये चीज़ मार्केट भी समझता है, तो उसी तरीके से फैक्टरिंग करके चल रहा है। और रिजल्ट के बाद जैसे हमें रिलायंस इंडस्ट्रीज़ में थोड़ी बहुत प्रॉफिट टेकिंग कह लो गिरावट देखने को मिल रही है, वो शायद यहाँ पर भी देखने को मिले। लेकिन अगेन लॉन्ग टर्म के लिहाज से मैं पहले ही बोल चुका हूँ कि जब भी टेन परसेंट का फॉल आए खरीदारी करो, बैठे रहो और पाँच छः साल तक भूल जाओ इसको। जहाँ तक शेयर होल्डिंग के बारे में देखिए, प्रमोटर की जो होल्डिंग है वो forty seven point twelve percent की है, four point zero four mutual fund के पास है, seven point eighty four percent domestic के पास है, seventeen point fifty five F I से। हालांकि ये जून क्वार्टर का शेयर होल्डिंग पैटर्न है, सितंबर का अभी तक आया नहीं है। लेकिन देखिए अब तक अगर आप देख रहे हो लिस्टिंग से लेकर अब तक, तो इंस्टीट्यूशन लगातार बेच रहा है, क्योंकि ऑलरेडी जब ये लिस्ट हुआ था तो कई सारे इंडेक्स का पार्ट था, अब सारे इंडेक्स से उसको हटना था, तो कहीं ना कहीं एक कहते हैं कि सेलिंग प्रेशर उसके उसके चलते देखने को मिल गया। लेकिन आने वाले टाइम में कंपनी जब अलग अलग इंडेक्स में जगह बनाएगी अपनी, तब आपको एक बाइंग, तब आपको यहाँ पर जो है वो पैसिव इनफ्लो भी आपको यहाँ पर देखने को मिल सकता है। अगर इनको बी एस सी हंड्रेड में या फिर एम जो मॉर्गन स्टैनली इंडेक्स हो गया या फिर निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी हो गया, अगर ऐसे इंडेक्स में इसको जगह मिलती है फ्यूचर में, तो कहीं ना कहीं जो पैसिव इनफ्लो है वो आपको देखने को मिल सकता है, मतलब स्पेसिफिकली एफ आई वालों का भी यहाँ पर और बाकी इंस्टीट्यूशंस का। ओवरऑल अगर आज के अगर हम बात करें तो डेफिनेटली यहाँ पर हल्का सा फॉल ज़रूर आया है, लेकिन अगेन मैं नहीं मानता हूँ कि बहुत मेजर करेक्शन यहाँ पर अगर अगर आता भी है तो तीन सौ दस तीन सौ बीस रुपये से के आस के आसपास एक अच्छा सपोर्ट यहाँ पर नज़र मतलब ज़रूर आ रहा है। और जब भी गिरेगा बाउंस बैक आपको देखने को मिलेगा। रिजल्ट्स वाले दिन देखते हैं कि क्या चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलती है। और देखिए आज अगर बाज़ार की भी बात करूँ तो डेफिनेटली सेंसेक्स में भी हमें मेजर फॉल देखने को मिल ही रहा है, तो यहाँ पर भी थोड़ी बहुत गिरावट हम देख रहे हैं। और अगेन देखो जियो कंपनी मेरे हिसाब से ख़राब नहीं है, लेकिन हाँ जो रिजल्ट्स इसके आने वाले उसके ऊपर आपकी नज़र होनी चाहिए। दो दिन बाद रिजल्ट्स है और वो काफ़ी इंपॉर्टेंट डे होने वाला है इस कंपनी के लिए, जिसके पास है वो होल्ड करे। फ्रेश बाइंग की जहाँ तक बात है दो दिन वेट कर लीजिए, एक बार रिजल्ट्स देख लीजिए इसके। लेकिन हाँ देखो हर टेन परसेंट के फॉल पर ऐड करो जिनका नज़रिया लॉन्ग टर्म का है। शॉर्ट टर्म में अभी भी कोई चीज़ नहीं होगी जब तक खबरों का बाजार गर्म नहीं होगा। और देखो मैं उम्मीद तो कर रहा हूँ कि दिवाली में कुछ अच्छा धमाका करे ये कंपनी, दिवाली में कोई अच्छी खबर आ जाए इनके इंश्योरेंस वाले बिजनेस को लेकर, इनके म्यूचुअल फंड के बिजनेस को लेकर, और अगर ऐसा होगा तो चीज़ें बेहतर होगी। और इवन डीमेट अकाउंट्स मतलब सॉरी ये लोग जो है वो मतलब ब्रोकिंग के बिजनेस में में भी जा रहे हैं, तो वो भी बहुत बड़ा बनने के चांसेस है फ्यूचर में। तो कई सारे बिजनेस होने वाले हैं यहाँ पर। अब देखेंगे कि एग्जीक्यूशन में टाइम लगेगा, धीरे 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 स्टेप बाय स्टेप ये लोग आगे बढ़ेंगे। और लॉन्ग टर्म में अगर चार पाँच साल का अगर आप आउटलुक मतलब आप आउटलुक लेकर चलते हो तो हो तो हो सकता है कि उसके बाद के सालों में ये आपको डीमर्ज होता भी नजर आए। तो अगेन ये वो वो बात की बात है, लेकिन हाँ आपका जो नज़रिया है वो लॉन्ग टर्म का होना चाहिए। अगेन ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, कोई भी इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं है। ये वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल पर अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Jio Financial Services के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.